केंद्र की नरेंद्र मोधी सरकार ने तीन ऐसे बिल लोग सभा में पेश किये हैं जो कई कानूनों की नई परिभाशा को तै कर सकती है ग्रेह मंत्री अमिच्या ने भारतिया न्याय सहीता बिल, भारतिया नागरिक सुरक्षा सहीता बिल और भारतिया साक्ष अधिनियम बिल पेश करते हुए राजद्रोह कानून को पूरी तरह से खत्म कर दिया है अमिच्या निकाया है केंद्र की नरेंद्र मोधी सरकार ने तीन ऐसे बिल लोग सभा में पेश किये हैं जो कई कानूनों की नई परिभाषा को तै कर सकती है अर्थिया ग्रेह मंत्री अमिच्या ने भारतिया न्याय सहिता बिल भारतिया नागरिक सुरक्षा सहिता बिल और भारतिया साक्ष अधिनियम बिल पेश करते हुए राजद्रोह कानून को पूरी तरह से खत्म कर दिया है केंद्र की नरेंद्र मोधी सरकार ने तीन ऐसे बिल लोक सभा में पेश किये हैं जो कई कानूनों की नई परिभाशा को तै कर सकती है भारतिया नागरिक सुरक्षा सहिता बिल और भारतिया साक्ष अधिनियम बिल पेश करते हुए राजद्रोह कानून को पूरी तरह से खत्म कर दिया है अमिच्छा नि कहा है कि इन विधायकों से अपराधिक दंड सहिता में परिवर्तन होगा इसके साथ ही इंडियन पिनल कोड यानि की IPC अब भारतिया न्याय सहिता कही जाएगी शाह नि कहा कि आने वाले वक्त में ये बिल जब कानून बन जाएगा तो भारतिया न्याय सहिता में बड़ा बदलाव होगा मॉब लिंचिंग से लेकर भगोडे अपराधियों तक कानून में कई सारे बदलाव का प्रस्ताव पीश किया गया है अन्य न्यमों और सिधानतों को समीकित करने और प्रदान करने के लिए राजद्रों कानून होगा खत्म जूटी पहचान वाली शादी पर कड़ी सजा बगोडों की अब खैर नहीं केंद्र की नरेंद्र मोधी सरकार ने तीन ऐसे बिल लोग सभा में पेश किये हैं जो कई कानूनों की नई परिभाशा को तै कर सकती है गृह मंत्री आमिच्षा निया भारतिया न्याए सहिता बिल, भारतिया नगरिक सुरक्षा सहिता बिल और भारतिया साक्ष अधिनियम बिल पेश करते हुए राज द्रोग कानून को पूरी तरह से खत्म कर दिया है इसके साथ ही इंडियन पिनल कोड यानि की IPC अब भारतिय न्याय सहिता कही जाएगी शाह नी कहा कि आने वाले वक्त में ये बिल जब कानून बन जाएगा तो भारतिय न्याय सहिता में बड़ा बदलाव होगा को मॉब लिंचिक से लेकर भगोडे अपराधियों तक कानून में कई सारे बदलाव का प्रस्ताव पीश किया गया है अपराध और सामाजिक समस्याओं की निप्टान के लिए इस कानून को बनाये गया है शादी, रोजगार, पत्तो निती के जूटे वादे और गलत पहचान बताकर जो यौन शंबंद बनाते थे उसको अपराध की श्रेड़ी में पहली बार नरिंद्र मूदी सरकार ला रही है गैंग्रेप की सभी मामलों में 20 साल की सजा या आजीवन कारवास की सजा का प्रावधान किया है जो आज के समय में नहीं है वही 18 साल से कम आयू की बच्चियों की मामले में रित्यूडन्ट का भी प्रावधान है बता दे कि अब भगोडों को भी सजा मिलेगी दरसल सेशन कोट के जज़ पूरी प्रक्रिया के बाद जिसको भगोडा घुशित करेंगे उसकी अनुपस्तिती में ट्रायल कोट होगा और उसे सजा भी दी जाएगी दुनिया में वो कहीं भी छिप जाए उसे सजा सुनाई जाएगी मॉब लिंचिंग पर सीधे मौद की सजा स्नैचरों पर चलेगा कानून का डंडा बतादे कि अमिच्या ने बिलपेश करते हुई कहा कि मॉब लिंचिंग का बड़ा शूर मचा है हमने उसको बड़ा केरफुली देखा है और मॉब लिंचिंग के लिए भी साथ साल की सजा या आजीवन का रवास और मृत्यू डंड का प्रावधान इस कानून में किया गया है वही स्नैचिंग के लिए भी चाहे महिलाओं की चेन हो या कुछ और हो कोई प्रावधान नहीं था जिसकी वज़े से बहुत सारे लोग छिप जाते थी क्योंकि वो चोरी में नहीं गिना जाता था वही अब स्नैचिंग का भी प्रावधान डाया गया है वैसे आपकी क्या राय है CRPC संचोधन बिल को लीकर हमें कॉमेंट करकी जरूर बताए